कभी कभी हम सभी के घर में केला बच जाता है और ज़्यादा पके होने के कारण हम उसे यूज़ नहीं करते या कोई उसे खाना भी पसंद नहीं करता। ऐसे में आप इससे बहुत ही हेल्दी और स्वादिष्ट मिठाई बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये केला लिया है और ये ज़्यादा पक चुकी है, तो इसे हम छिलके पीसेस में कट कर लेंगे और इसे मैं पीस रही हूँ। तो इसे हम साइड में रखते हैं और इसके लिए सबसे पहले हम चाशनी बनाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे 1 कप गुड़ लिया है और 1 कप इसमें पानी डाल देंगे। आप चाहे तो ये बर्फ़ी चीनी से भी बना सकते हैं, लेकिन हम इसे हेल्दी बना रहे हैं तो गुड़ से बनेगी तो स्वादिष्ट और हेल्दी दोनों ही ज़्यादा होगी। और जैसे ही गुड़ अच्छे से पिघल जाएगी हम इसमें इलायची और थोड़ी सी केसर डाल देंगे। केसर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। और यहाँ पे गुड़ अच्छे से घुल चुकी है तो इसे हम साइड में रखेंगे और कढ़ाई लेंगे और इसमें 2 चम्मच घी डाल देंगे। और गार्निशिंग के लिए मैं थोड़े से यहाँ पे ड्राई फ्रूट भून रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट और भी ज़्यादा ले सकते हैं, अभी गर्मी का सीज़न है इसलिए मैं यहाँ पे थोड़े से यूज़ कर रही हूँ। और जैसे ड्राई फ्रूट भुन जाएगी उसके बाद निकाल लेंगे। और यहाँ पे 2 चम्मच मैं सूजी डाल रही हूँ और सूजी थोड़े को 2 से 3 मिनट भुनने के बाद 1 कप यहाँ पे आटा डाल देंगे, जिससे हम रोटी बनाते हैं उसी आटे को मैंने लिया है। और जैसे ही एकदम अच्छे तरीके से भुनेगी इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। और फ्लेम को हम लो टू मीडियम पे रखेंगे जिससे कि आटा एकदम अच्छे तरीके से भुनेगी। और यहाँ पे अच्छे तरीके से भूनने के बाद मैंने यहाँ पे पिसा हुआ केला डाल दिया है। और मिलाने के बाद हम इसमें गुड़ वाला चाशनी डाल देंगे। और ये बहुत ही जल्दी थिक हो जाती है, तो हमें इसे लगातार यहाँ पे चलाते रहना है। और यहाँ पे बिल्कुल हलवा के जैसी लग रही है। तो यहाँ पे मैं 1 चम्मच घी डाल रही हूँ जिससे कि फ्लेवर और टेस्ट दोनों ही बढ़ जाते हैं। और हलवे में हल्की सी साइन आती है जिसे देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगी। और देखिए यहाँ पे 2 से 3 मिनट में ही एकदम अच्छे तरीके से ये हलवा हो की कंसिस्टेंसी में आ जाएगी। और यहाँ पे अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। और इस थाली पे मैंने थोड़ा सा घी लगा दिया है। और इसके बाद हम बैटर को इसमें डालेंगे और इसे एकदम चारों तरफ से बराबर फैला लेंगे। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ। और अब एक प्लेट या कटोरी इस तरह से फ्लेट वाली ले लेंगे और उससे एकदम चारों तरफ से बराबर स्मूथ कर लेंगे। और बस बर्फ़ी को ठंडा होने देंगे। और यहाँ पे ठंडी हो चुकी है। इसके बाद हम इसे कट कर लेंगे।
तो यहाँ पे ये बहुत ही झटपट बन जाती है और आप इसे चार से पाँच दिन तक आराम से इंजॉय कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। और यहाँ पे देखिए ये बर्फ़ी बन के तैयार है। उम्मीद करते हूँ फ्रेंड्स आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे कि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन पहुँचे। तो चलिए मिलते हैं अगले रेसिपी में, तब तक के लिए बाय और अपना ध्यान रखिए।